नमस्ते, मैं हूँ रूमा, आप सभी का स्वागत है Easy Stitching Idea में। आज मैं दिखाऊंगी डिज़ाइनर लेडीज़ टॉप बनाना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे channel को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
मैं आप लोगों को ये दो कपड़े से लेडीज़ टॉप बनाना दिखा रही हूँ। तो चलिए कैसे माप लेती हूँ मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए कपड़े को मैं डबल फोल्ड करके रखी हूँ। इससे मैं पहले बैक पार्ट निकालूंगी। तो चलिए बैक का माप मैं पहले ले लेती हूँ। लंबाई लूँगी 26 इंच। दोनों पॉइंट को एक लाइन में जोड़ लेती हूँ। गले का माप 2.5 इंच, कंधे का माप 3.5 इंच, बगल 6.5 इंच, छाती 11.5 इंच। ऊपर से नीचे तक 13 इंच पे एक निशान लगाऊंगी और यहाँ से बाहर की तरफ 10.5 इंच पे एक निशान लगाऊंगी। नीचे का घेरा लूँगी 11.5 इंच। तो चलिए सभी पॉइंट को जोड़ लेती हूँ। कमर के पॉइंट के साथ 11.5 इंच एक लाइन में जोड़ लूँगी। कमर के माप के साथ छाती के माप को भी एक लाइन में जोड़ लूँगी। बगल के माप को भी एक लाइन में जोड़ लेती हूँ। बगल को राउंड शेप दे दूँगी। गले का डीप लूँगी हाफ इंच और इसको एक बॉक्स बना लूँगी। तो चलिए मैं पूरा निशान लगा चुकी हूँ। अभी इसको काट के निकाल लेती हूँ। नीचे के माप के लिए बाहर की तरफ जहाँ पर लास्ट निशान मैंने लगाया था वहाँ से ऊपर की तरफ एक इंच पे एक निशान लगाऊंगी और यहाँ पे राउंड शेप दे दूंगी। देखिए बैक साइड मैं काट के निकाल चुकी हूँ। अभी फ्रंट साइड मैं काट लेती हूँ। तो चलिए दिखाती हूँ। देखिए फ्रंट पीस के एक साइड का माप लेने के लिए मैं कपड़े को सिंगल ही रखी हूँ। इसके ऊपर बैक पीस को रख लूँगी। अभी यहाँ से दो इंच एक्स्ट्रा मैं माप लूँगी। सभी दो इंच के निशान को एक लाइन में जोड़ लेती हूँ। अभी बैक साइड का जो निशान मैं लगाई हूँ सेम निशान ही यहाँ पे लगा लेती हूँ। देखिए सभी निशान मैं लगा चुकी हूँ। अभी इसको काट के पहले निकाल लेती हूँ।
अभी गले का निशान मैं लगा लेती हूँ। दो इंच छोड़ के यहाँ से ढाई इंच का मेरा गला रहेगा। यहाँ पे नीचे की तरफ़ फोर इंच पे निशान लगाऊँगी। तो एक बॉक्स में बना लेती हूँ। ऊपर से नीचे की तरफ़ साढ़े छः इंच पे एक पॉइंट करूँगी, को एक लाइन में जोड़ लूँगी। अभी इसको काट के निकाल लेती हूँ। देखिए, एक साइड का फ्रंट पीस मैं काट के निकाल चुकी हूँ। अभी फ्रंट पीस का दूसरा साइड भी मैं काट के निकाल लेती हूँ। फ्रंट पीस का गले का साइड में मैंने जो इसको दो इंच एक्स्ट्रा लिया था, उस ये कपड़े के ऊपर उसका माप और एक इंच एक्स्ट्रा लूँगी तो इसका माप होगा थ्री इंच। तो चलिए मैं माप लेकर इसको काट लेती हूँ। और यहाँ से यहाँ तक नौ इंच पे एक निशान मैं लगा लूँगी और सभी पॉइंट को सीधे लाइन से जोड़ लेती हूँ। तो चलिए अभी इसको काट के निकाल लेती हूँ। देखिए, ये बैक पीस है और ये दोनों फ्रंट पीस है। सभी मैं काट के निकाल चुकी हूँ। अभी स्लीव्स भी मैं काट के निकाल लेती हूँ। मेरा दो स्लीव्स दोनों कलर का बनेगा। तो चलिए काट के मैं दिखाती हूँ। मैं ग्लास स्लीव्स बनाऊंगी तो इसका लंबाई का माप लूँगी इलेवन इंच। दोनों पॉइंट को एक लाइन में जोड़ लेती हूँ। मोहरी का माप साढ़े छः इंच, बगल का माप नाइन इंच। यहाँ से ऊपर की तरफ़ थ्री इंच पे एक निशान लगाऊँगी। राउंड शेप देते हुए मिला लूँगी। मोहरी से थ्री इंच को एक लाइन में जोड़ लूँगी। अब इसको काट के निकाल लेती हूँ। देखिए, कपड़े को फोल्ड करके दूसरे स्लिप्स को इसके ऊपर रखूँगी और इसको काट के निकाल लूँगी। देखिए, सभी पीस मैं काट के निकाल चुकी हूँ। अभी इसको कैसे सिलती हूँ तो चलिए मैं दिखाती हूँ। दोनों फ्रंट पीस पहले सिल लेती हूँ, तो चलिए मैं दिखाती हूँ। पहले मैं गला सिल लूँगी। अभी यहाँ पे छोटा छोटा कट लगा लेती हूँ और इसको पलट के फिर सिल लूँगी। देखिए, मैं गला सिल चुकी हूँ। अभी गले के इस तरफ़ जो हिस्सा है इसको इस तरीके से फोल्ड करूँगी और यहाँ से और एक फोल्ड करके यहाँ से सिल लूँगी। तो चलिए मैं सिलती हूँ। देखिए, फ्रंट पीस के एक साइड का गला और साइड का हिस्सा मैं सिल चुकी हूँ। फ्रंट पीस के दूसरे साइड का भी गला और साइड का हिस्सा इसी तरीके से सिल लेती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ।
देखिए इसका गला और साइड का हिस्सा मैं सिल चुकी हूँ। अभी नीचे का हिस्सा भी फोल्ड करते हुए इसको सिल लेती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए फ्रंट का दोनों साइड ही मैं सिल चुकी हूँ। अभी बैक पीस सिल लेती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए मैं गला सिल चुकी हूँ। अभी बैक साइड का नीचे का हिस्सा भी मैं सिल लेती हूँ। देखिए बैक साइड का गला और नीचे का हिस्सा दोनों ही मैं सिल चुकी हूँ। अभी फ्रंट पीस में जो डिज़ाइन बनाना है तो चलिए मैं कैसे बनाती हूँ दिखाती हूँ। देखिए फ्रंट पीस के दोनों पीस को ही इस तरीके से एक रखूँगी और इसके ऊपर और एक को रखूँगी। देखिए जितना मुझे फ्रंट पीस का गला रखना है पहले वो माप मैं ले लेती हूँ। यहाँ से यहाँ तक मैं लूँगी फाइव इंच और ये साइड में भी फाइव इंच पे निशान लगा लूँगी। अभी दोनों फाइव इंच को मिलाते हुए यहाँ पे एक पिन मैं लगा लूँगी। यहाँ पे पिन लगाने के बाद यहाँ पे एक पिन मैं लगा लूँगी। देखिए इस तरीके से दोनों पीस को मैं पिन से सेट कर चुकी हूँ। अभी कैसे सिलना है तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए दोनों पार्ट मैं सिल चुकी हूँ। अभी इसको बैक पीस के साथ जोड़ लेती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए फ्रंट और बैक पीस का कंधा मैं सिल चुकी हूँ। अभी स्लीव्स सिल लेती हूँ, फिर इसके साथ स्लीव्स को मैं सिल लूँगी। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए ये कपड़े को स्लीव्स के मोहरी में मैं लगाऊँगी। इसे यहाँ पे मैं पौने एक इंच की तरह निशान लूँगी और इसके साथ ये कोने को एक लाइन में जोड़ लूँगी। इस तरीके से वी शेप में एक लाइन खींच लूँगी। अभी इसी हिसाब से इसको सिलूँगी। दूसरे पीस के ऊपर भी इसी तरीके से निशान लगा लेती हूँ। देखिए दोनों को ही मैं सिल चुकी हूँ। अभी इसको मिडिल में काट लेती हूँ। अभी यहाँ पे छोटा सा कट लगा लूँगी और इसको पलट लूँगी। देखिए एक का एक पीस मैं तैयार कर चुकी हूँ, दूसरा पीस भी इसी तरीके से मैं तैयार कर लेती हूँ। अभी सभी पीस को मोहरी के ऊपर मैं सिल लेती हूँ। देखिए ये कलर का मोहरी के ऊपर मैं ये सिलूँगी। देखिए ये मेरा मोहरी का मिडिल है, इसके ऊपर इसको रखूँगी। अभी इसको सिल लेती हूँ।
देखिए मैं सिल चुकी हूँ। अभी इसको सीधा तरफ करूँगी, यहाँ पे एक सिलाई मैं लगा लूँगी। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए एक मोहरी मैं कंप्लीट कर चुकी हूँ, दूसरा मोहरी भी इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए दूसरा स्लीव्स भी मैं तैयार कर चुकी हूँ। अभी दोनों स्लीव्स को टॉप के साथ सिल लेती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए एक स्लीव्स को मैं कंधे के साथ सिल चुकी हूँ। अभी दूसरा स्लीव्स भी इसी तरीके से मैं सिल लेती हूँ। देखिए दूसरा स्लीव्स भी मैं सिल चुकी हूँ। अभी इसको फिटिंग्स करके मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ।